नमस्कार आप सभी का स्वागत हमारी इस खास पेशकर्ष में जो यहां बार बारिश से हाल बेहाल देश के लगला हिस्तों की अगर बात की जाए लगातार हुई बारिश की वजह से जो आपदा है उसमें इजाफा देखने को मिल रहा है खासतार से बार जैसी सिति बने हुई तो वहीं आज सुबह के अगर बात की जाए तो केरल के वाइनाड में भूस्कलन की स्थिती भी सामने आई दरसल केरल में अच्छिदिक बारिश के कारण वाइनाड जिले में मिपड़ी के पास पहड़ी लाकों में भारी भूस्कलन हुआ इसके सासाथ कई हिससे भी हैं जह भूस्कलन में करीब दो सुबचास के लगफा घरों के लोगों के फसे होने की आशंका है फिलाल यहां राहत और बचाव का काम लगातार जारी है वहीं केरल सरकार ने बचावकारियों में समन्वे के लिए अपने मंत्रियों को भेजा है केरल के सभी पांच उत्री जिलों म आज सुबच 6 बचे आएमडी के नमीतम अलट के अनुसार अत्रिक बारिश की संभावना का संकेत दिया गया रेड अलट हुआ और फिलाहल अगर बता दें तो करीब आठ जिलों में रेड अलट जारी किया गया है हलाकि बचावकारिक लिए वायुसेना ने अपने दो हेलि निर्देश भी दिया है तो आपको बतादें अब तक करीब 62 से अधिक लोगों के मारे जाने की सूचना जो है वो सामने आई है और करीब 116 लोग हैं जिने सुरक्षिद भी निकाला गया है लगातार आपको बतादें वायनाड की अगर बात की ज़ाए भीशन्त रास्ती का सामना है करना पड़ारा करीब 200 घर जो इसकी ज़द में आए और उसी में से अब तक कई लोगों की मौत हो चुकी है और कई लोग लापता बताए जा रहे हैं आपको बतादें अभी तक अगर बात की जाए तो लगातार राहत बचाव कारे जो बड़े प्माने पर जा रही है वहीं प्रदाहन मंत्री ने केरल के मुख्य मंत्री से फोन पर बाचीत की और हर संभव मदद का आश्वासन भी दिया है तो खास और से जिस तरीके से वाइनाड में परिस्तिया बनी हुई है उसको देखते हुए लगातार प्यास की जा रहे है राहत बचाव दल जो है वो बड़े प्माने पर काम कर रहे है वहीं राश्पती द्रवबी मुर्मो ने वाइनाड भूसकलन हादसे पर दुख जताया है उन्होंने शोशल मीडिया प्लेटफार्म एक्सपर लिखा कि केरल के वाइनाड में भीशन भूसकलन के कारण लोगों की मौत से दुखी हूँ शोग संतत परिवारों के प्रती मेरी समेदनाएं मैं घायलों के शीग्र स्वस्थ होने और बचावकारियों की सफलता के लिए प्रात्ना करती हूँ तो ना सिर्फ राश्पती बिल्की प्रधान मंत्री ने भी जो केरल के वाइनाड में भूसकलन की स्थियाई है इस पर दुख जताया प्रधान मंत्री ने एक्सपर पोस्ट के लिखा कि वाइनाड के कुछ हिसों में भूसकलन से व्यथित हूँ मेरी समेदनाए उन सभी लोगों के साथ है जिनोंने अपने प्रियजनों को खो दिया और घायलों के लिए प्रात्ना करता हूँ प्रभावित सभी लोगों की सहायता के लिए बचाव अभ्यान अभी चल रहा है गेरल के मुख्यमंत्री से बात की है और वहां की मौजुदा अस्तिती के मद्दे नजार केंद्र से हर संभव मदद का आश्वासन भी दिया है तो ना सिर्फ प्रधान मंत्री ने दुख ज़ाता आया बल्कि आपको बता दें कि यहां पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने वायनाड हाथसे में मारे गए लोगों के परिशनों को आर्थिक सायता की घोशना भी की है प्रधान मंत्री के काराले ने एक्सपर पोस्ट कर ये जानकारी दी, प्रधान मंत्री ने वाइनाड के कुछ हिस्सों में बोसकलन में मारे गए प्रतियक व्यक्ति के परिशनों को प्रधान मंत्री राहत कोश से दो-दो लाख रुपे की अनुगरा रर्शी देने की खोशना की है इसके साथ ही घायलों को भी पचास हजार रुपे की आर्थिक मदद दी जाएगी इसके साथ ही रक्षा मंत्री राजना सिंग ने भी वायनाड हाथ से पर दुख जताया उन्होंने एक्सपर पोस्ट के लिखा कि केरल के वायनाड में भुस्खलन के कारण हुई भामुले जानों की हानी से मैं बहुत दुखी हूँ मेरी समवेदनाएं शोक संत्त परिवारों के साथ हैं मैं सभी की सुरक्षा और भालाई के लिए प्रार्थना करता हूँ उन्होंने भी वायनाड हाथ से पर शोक प्रकट किया है उन्होंने सोशल मीडिया प्रेटवारों मेक्स पर पोस्ट के लिखा कि केरल के वायनाड में भुस्खलन की घटनाओं से मैं बहुत चिंतित हूँ एंडियारेफ व्युद स्तर पर राहत और बचाव अभ्यान चला रही हैं दूसरी टीम अभ्यान को और मजबूत करने के लिए रवाना हो चुकी है मृत्कों के परिवारों के प्रती मेरी समेदनाय और घायलों के शीक्र स्वस्थ होने की प्रात्ना करता हूँ तो लगातार जुस्तिती है वो बनी हुए और उस पर लगातार राहत और बचाव कारे भी बड़े पावर पर काम कर रहा है फिलाल हम यार उकरें एक छोटे से ब्रेक के लिए क्योंकि हर रिष्टा है स्वास से जुड़ा सोना सिर्फ कहना नहीं होता कभी पुष्टैनी पहचांग तो कभी प्यारी सी याद होती है लाइफ में आगे बढ़ने के लिए उसी सोने से गोल लोन लेने का फैसला समझतारी का होता है मुथूट फैनास ये बात समझते हैं इसलिए वो इमांदारी सच्चाई और आपके विश्वास को सबसे बढ़कर मानते हैं मुथूट फैनास सदियों का भरोसा हमेशा के लिए तो गोल लोन के लिए काल करें 1-800-313-1212 मुथूट फैनास सब्सक्राइब नुक्षण कैसा बरेगा तुम स्टॉक मार्केट में भी रिस्क उतना ही लें जितने की कैपेसिटी और रिस्क की जानकारी हो आप्शिन्स ट्रेडिंग बहुत सो समझकर करें अरे वाद इकरा एक टम बरावर रिस्क समझकर लेने का सोचकर समझकर इंवेस्टिकर तो ब्रेके बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागर ताब देखें हमारी खास बेशकर बार बारिश से कैसे हाल बेहाल हो रखा है और केरल के वाइनाड में भूसकलन की जो इस्तती भारी भूसकलन यहां हुआ है पर केंडरियो मंत्री जोर्ज कुरियन ने वाइनाड भूसकलन हाथ से पर काहा कि प्रदान मंत्री नरेंदर मूदी सुभा से इस घटना को लेकर सक रहे हैं और हर एक चीज की निग्रानी कर रहे हैं और उनने कहा कि केरल के बाहर से राहत और बचावकारी के लिए अर्थ से निकबल पहुच रहे हैं The Prime Minister was active in this thing and monitoring everything. He was taking the stock of the situation and directed the ports and NDRF to reach there for immediate rescue actions. They already moved from Kerala and outside Kerala, South India, these all forces are elected अफिलाल हम यारुक रेकोड छोटी से ब्रेक के लिए जल हासिर होते हैं किचन की किचन में हो तो हम सब कुछ पिना सकते हैं पैंगन का भरता, अलू गोभी, भिंदी मसाला और भी बहुत कुछ अंदी एच, अंदी एच डिजिटल बैंकिंग का है जमाना, टाइम है पचाना डिजिटल बैंकिंग है आसान करो चाहे कोई बुकता अनिटाइम, एनिवेर, सेफ है, फास्ट है, थर पेमंट अंलियों पे सेट है लेन देन के हैं ओप्षिंज काई आएमपियस, नेफ्ट, यूपी आइबी चौवीस घंटे करते हैं ये काम, पेमंट आसान और रहे आराम और भी आई कहता है, जानकार बनिये, सतर्क रहिए चुटकला समझ में आया, समझ तो ये नहीं आता कि खेत धान का या खडपतवार का तो इसमें सबजना क्या है दोस्त, लियाओ धान के खडपतवारों का स्पेशलिस्ट, ग्रीन लेबल आयायल के ट्राक्टर ब्रांड का ग्रीन लेबल, धान के खडपतवारों का स्पेशलिस्ट तो ब्रेक एबाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत, आप देख रहे थे हमारे खास्पेशलिस्ट, कैसे बार से जो हाल है वो बेहाल होता हुआ नजर आ रहा है और खास्ता और से, ना सिर्फ हमने इससे पहले बात की थी, केरल के वाइनाड की, लेकिन अगर बात की जाए महराश रहा है, तो वहां आपरेशन राहत जो है, वो चल रहा है जो यहां फिर चाहे सांगली की बात की जाए, या इसके सासाथ हम अगर बात करें, जो दूसरे और भी जिले हैं, उसमें भी भारी बारिश के वज़ाए से लोगों को कही ना कहीं काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है सेरा ने शनिवार को सांगली में उपरेशन राहत की शुरुवात की थी, जिसके बाद से वहां फसे सेक्रों लोगों को निकाला जा चुका है, क्या है वहां की तासर स्थी आईए जानते हैं पश्चमी महराष्ट के सांगली में लोग झेल रहे हैं बाड का कहर भारती सेना का राहत और बचाओ अभियान चारी सेना के ओपरेशन राहत के तहर सेक्रों लोगों को बचाया गया भारती सेना की दक्षणी कमान लगातार बारिश और बाड से बुरी तरहा प्रभावित पश्चमी महराष्ट के सांगली में ओपरेशन राहत चला रही है सेना ने शनिवार सुभा बाड राहत और बचाओ अभियान शुरू किया था जिसके बाड से अब तक बाड प्रभावित इलाकों से सैक्रों स्थानिय लोगों को निकाला जा चुका है टीम में दक्षणी कमान के जवान और इंजीनियर रेजिमेंट के अधिकारियों समेर करीब 100 कर्मी शामिल है राहत और बचाओ टीम, नावों, सुरक्षा गियर, लाइफ जैकेट और अन उपकर्णों से लैस हैं दक्षणी कमान ने 2019 की बाड के दौरान भी सांगली, सतारा और कोहलापुर जिले में बचाओ और राहत के लिए ओप्रेशन मदद चलाया था मौझूदा बाड में भी सेना लोगों की जान बचाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ रही है हमने आने के बाद भी अपने पूरे एरिया को रैकी किया, हमने अपने ड्रोन्स डिप्लाई कर रखे हैं इस बीच सेना यह भी सुनिश्चित कर रही है कि महिलाओं, बुजुर्गों और बच्चों को संकट के समय उचित देखभाल मिल सके साथी पानी में डूबे, घरों में फसे लोगों के बीच, भोजन के पैकट भी वित्रित किये जा रहे हैं कितने लोग रहते थे यहाँ यहाँ पर आट कितने समय से यहाँ पानी जब होगा एक दो तिन दिन होगा तो तो महिलाओं बच्चे भी थे गर में यहाँ रूम ले ले लें उपफर, प्लैट में रहे हैं सेना ना केवल बचाव कार में लगी है, बलकि उसने लोगों के इलाज के लिए कई सौस्थ शिविर भी लगाए हैं और प्रभावित लोगों को दवाईयां भी दी जा रही है हम पूरा एक्विपमेंट लेके चलते हैं हमारे साथ, जो कि हम आदे गंटे के अंदर जो भी लोकेशन दी वहाँ पे हम एक पूरा सेट अप हमारा तयार करता है जहां पे हम मेडिकल कैम चला सकता है, जहां पे हम इन पेशेंट लोगों को ट्रीट कर सकता है जाधा तर जो फ्लेट्स के कारण लेट सिंटम्स होता है, लक्षन होता है, जैसे कि लूज मोशन, फूड पॉइस नहीं, या मच्छर काटने के वज़े से डेंगू फीबर, टाइफोएट, जैसे पानी के माध्यम से फैलने वाले बिमारिया, ये सारी हो रही है और जो नॉमल सरदी खासी वाइरेल फीवर जो होता है, बहुत देर पानी के एरिया में फसे हने के कारण, वो सारे हमारे बार जीमारिया जाधा है सांगली में बाढ का एक मुख्य कारण कोईना और वाणना बंधों का पानी है इन दोनों बंधों से निकनने वाला पानी क्रिशना नदी में बेहता है जो सांगली शहर से होते हुए करनाटक के अलमटी बंध तक जाता है देखना यह होगा कि आने वाले दिनों में इसे प्याँ कैसे बंदी है लेकिन फिलाल आर्मी यहाँ पर डिपला है प्रशाफन यहाँ पर चुस्त मज़र रखें वे तो पश्वी महाराश के अलगलग जो जिलें हैं उसमें कैसे ऑपरेशन राहत जो है वो चल रहा है इसके लिए यह सीधा रुप कर लेते हैं योगिश शीतल का जो हमासा अट जोड़ चुके हैं योगिश क्या ताजा अस्तिती फिलाल बनी हुई है देखे इस वक्त ऑपरेशन यहाँ पर जारी है जो आप हमारे पीछे देख रहे होंगे कि एक आर्मी की बोट आलिडी दू बोट बेटरोल करी है एक जिस पहले हमें और हमारे पीछे एक बोट पेटरोल करी है अभी situation बिलकुल control में है जिला प्रसासन द्वारा जिला दिशा अंदर्देश दिये गए है पब्लिक को पब्लिक भी अपना पूरा safety ले रही है municipal corporation ने भी necessary steps लिये है और अभी जैसे कि पानी कम हो रहा है धीरे धीरे लोग घर में वापस आना शुरू हो गए है और जो post flood situation होता है उसके लिए भी पूरी तरह से municipal corporation जो यहां की है वो तयार है जहांके जो municipal commissioner है सुभम गुपता उन्होंने भी दिशा अंदर्देश दिये है और necessary precautions लिये जा रहे है अब ही जो है यह यह रूटीन पेट्रोलिंग का फ्रिक्वेंसी किस तरीकी अब ही जो है यह रूटीन पेट्रोलिंग है जिसमें हमने कोशेश करी थे कि जो भी लोग जो जो कहीं पेट्रों से निकाला जा चुका है क्या ही जो में जो मिर्मेश्टल करोपेशन सब्सकते हनु जिसमें उन्हों neighborhood लोगों को आउन स्विल पनाया है वहां पे लोगों की लिए उसमें महलाएं, बच्चे, सिर्जेंट सारे होंगे, आप अगर हमारे दर्शकों को थोड़ा सा एडिया दे सकें कि किस तरीके से निकाला गया, क्योंकि वह आप सिर्जेंट से हैं, बच्चे इनको निकालने में कुस टेक्निकल इशू जाते हैं, वो अगर आप थोड़ा यहां पर जो भी बच्चे या बजुर्ग हैं, उनको जस भी एडिकल रिक्वार्मेंट की ज़रूरत है, हमने उनको प्रोवाइड किया हमारे साथ हमारे मेडिकल टीम भी है, निससरी मेडिसिन्स हम कैरी कर रहे हैं, हमने जिसके वपर जो ज़रूरत थी, डॉक्टर साब न चेक किया, अन ऐसा कोई था, जो ज़्यादा बिमार है, उसको यहां के सिविल हॉस्पिटल में रेफर किया गया है, जो फूट पैकेट्स आपने इंडिस्टिब्यूट किया थे, क्या रहता है उन फूट पैकेट्स में और ऐसे सिचुएशन में किस तरीके से लोग के काम हमने बैसिकली लोगों को एमारी डिस्टिबूट किया था, जो हम हाड एरिया, फील एरिया में कंज्यूम करते हैं, क्या है यह एमारी बैसिकली आप उसको प्रोसेस फूड है, पहले से उसको आपको बनाने की जरूरत नहीं है, आप उसको सिंपली गरम पानी में डाल करके यूज कर सकते हैं, दूसरा जो इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है, अगर कोई किसी एरिया में लंबे समय के लिए फंसा हुआ है, तो वो लंबे समय के लिए स्टोर हो सकता है, वो जल्दी घराब नहीं होता है, सबसे इंपोर्टेंट फाक्टर है उसका, बच्चों के मधद कर रहा है, लोगों की मधद कर रहा है, हमें सहाइता कर रहा है, तो हमारी टीम, NDRF की टीम और जिला पृसासन तीनों मिलके कोशिस कर रहे हैं, यंतरन में प्रस्तिती, किसी प्रकार को किसी के favoredानी की कोई जरूरत नहीं है,खला तभी काबो में है, कि जिस तरीके का momentum है जिस तरीके का तृष हम देख रहे हैं कि घर डूबे हुए हैं लोग यहां से जाच के हैं कर लोग परिजनों के हां चले गए कुछ लोग जो एफ़र्ड कर सकते तो हॉडल स में चले गए कुछ लोग रहा शिविर में चले गए कितने दिरों में आपको लगता है कि पा पानी पहले से छोड़ रहे थे डाम, वहां पे लेबल कम हुआ है, और धीरे-धीरे पानी का लेबल पिसले दो दिनों में काफी कम हुआ है, अभी जो सबसे बड़ा चैलेंज आएगा, वो पोस्ट फ्लेट सिच्वेशन, हमारी फैलना, अलग-अलग प्रकार की बेमारिया हो जैसे कर डॉक्तर साब ने भी आपको बताया था कि बेसिकली जो लोग आ रहे हैं, जुनको पेट से रिलेटेड चीज़े दिकता आ रही है, बुखार आ रहा है, तो दिमु का आना, इन सब चीजों का आना, अगले कुछ दिनों में सुरू होगा, तो उसके लिए यहां की मुनिस्पल कमिसेर हैं, उन्होंने भी नेसेसरी स्टेप्स लिए हैं, और काइडलेंज लोगों को इसू कर दी गई हैं, जी बताएं, आपको पूस रहे थे, जी बताएं, बिल्कुल योगेश जाना चाहेंगी, जिस तरीके से परिस्तियां होगा बनी हुई, अभी हमने द पताओं तो जो बिसकरी जो पश्यमी सांगली है, उसके चार तालुका हैं, इसमें अलग-अलग कुल मिला के आप देखे तो उसमें सौ गाउं आते हैं, ये सौ गाउं में बहुत बड़ी आबादी रहती हैं, जो की प्रभावीत हैं, जो आंकड़ा है, अगर आप प्रशा प्रशानिक सुत्र हैं उनके हवाले से, चार हजार लोग और एक हजार मविशी जो हैं, उनका अब तक आंकड़ा मिला है, कि वो उनको विस्थापित किया गया है, री-लोकेट किया गया, रिप्लेश्मेंट उनका हुआ आप कह सकते हैं, कि वो विस्थापित किया गया है, कई सारे लोग ऐसे हैं जो कि इस मौसम से परिचित रहते हैं पहले से ही क्योंकि लंबे समय से रह रहे हुं को मालूम है कि इस तरह की इस सिति बन सकती है, आएमडी के प्रेडिक्सिंद को वो क्लोज्टी मॉनिटर करते हैं, फोलॉप करते हैं, कई लोग हैं जो एफ़र्ट कर सकते थे वो बगल में होटर्स में चले गए या फिर अपने अगर आप रफ आखरा देखेंगों तो यह है दूसरी बात जो एग्रिकल्चुरल डिस्टरविंस है खास करके कोलापूर अगर आप पूरे पच्छवी महारास्टा को देख लें पूने ले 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 यह सब जो बैसिकली जो पॉकेट से महारास्टा की सुगर्वेट माना तता है कॉर्पोरेटिव का स्ट्रॉंग है यहां पर तो जाहिट तो जो वहां के डेमेजेज होते हैं लेकिन लगातार एजनसियां जो हैं वो कहीना कहीं कोशिश यही कर रही है कि स दन्सिती जल्से जल सामान ने हो सके तो लह कहीं बहुत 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 शुक्रिया आपका हमासाथ जूड़ों के लिए उब्योंत जूड़ोंक अर्हे नियमेजिए ने क्रिके इसा कौन से खजाना अत्म लगा है? खजाना में नहीं, मिशन मिल जया है, हम सब की जीत का. भारत में बना अधुनिक कीट नाशक, जिसकी बेजोड कॉलिटी से मिले फसल की बहतरीन पैदावार. I.I.L. की ट्राक्टर ब्रैंड का मिशन, मिशन है तुजीद पक्की. योगे शीतल बता रहे थे क्या स्थती बनी हुई है, ग्राउंड जीरो पर लगातार साधुन कमान की अगर बात की जायत कोशिश है ही, कि फिर चाहे एक भी इंसान हो, मारव जाती से हो, या जैसे अनोंने बताया है कि जो मवेशी है, उनको भी सुरक्षिश स्थान पर ले जाया गया है, और ना सिर्फ सांगली, बलकि कोलापूर की भी अगर बात की जाया है, खास और से पंच गंगा नदी जो है, वो अभी भी जो खत्री का निशान है, उससे करीब धाई मीटर उपर भह रही है, और ऐसे में उमीद यही की जा रही है, कि जब तक जल स्थर जो है, वो कम नहीं रही है, कि किसी को भी जो ज़्याद समस्या है, वो ना हो, ना सिर्फ उन्होंने जो राशन है, वो लोगों तक पहुंचाया, बलकि कोशिश यही की, यहर कोई स्थान पर जा सके, लेकिन जिस तरीके से बार, बारिश के जो हालात बने हैं देश में, उस बीच ऑपरेशन र रहा है, फिलाल इस पेश करश में बस इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की दामाम खबरों के लिए आप देखते रहे है, डीडी निउस मुझे दीजाया, नुमती, नमस्कार